उतरप्रदेश के नगर निकाय चुनाव के नतीजे 13 मई को सामने आएंगे ऐसे में देखा जाए तो सभी राजनितिक दलों की तरफ से कई बड़े बड़े एलान किये जा रहे हैं आपको बता दें ये नगर निकाय चुनाव सेमी फाइनल कही गई हैं आगामी लोकसभा चुनाव के लिए जो साल 2024 में होंगे 2024 के लिए आखिरकार क्या कुछ एहम रणीतिया हैं सपा प्रमुक अखले श्यादव की बस्पा सुप्रीमो मायवती की तो वहीं कॉंग्रेस पार्टी की ये जानकारी हम लगातार आप सभी के भी साजह कर रहे हैं लेकिन इस रिपोर्ट के जरीए आपको बतानी जा रहे हैं आखिरकार प्रताबकड के कुंडा से विधायक राजा भाईया क्या कुछ कहते हैं जी हाँ राजा भाईया जो छे बार निर्दलिय चुनाव जीच चुके हैं कुंडा में उनका एक अलगी वर्चस्प है राजा भाईया भी कुंडा में हुकार भरते हुए नसर आए हैं राजा भाईया के गड़ पहुचे सेम योगिय दित्यनात प्रताबगड पहुचकर उन्होंने अपने उमीदवारों के लिए जनता से अपील की वोट मांगते हुए नसर आए ताबर तोड उन्होंने रेलिया की, वहीं दूसरी ही तरफ राजबहया भी पीछे नहीं रहे दरसल आपको बता दें कि सपा प्रमुक अखलेश यादव स्टार प्रचारक के तौर पर मैदान में उतरे नेताजी के चले जाने की बाद उन्होंने अपनी रणीतियों में बतलाव कर लिये हैं ऐसे में यूपी निकाय चुनाव को लेकर राजबहया ने डंकी की चोट पर अपने इंटरिव्यू में तमाम बाते रखी दरसल आपको बता दें कि इन चुनावों में कुंडा सीट से भाजपा ने डॉक्टर सुमन शाहू को आगे किया वहीं सपा की तरफ से गुलशन यादव की पतनी सीमा यादव चुनाव लड़ती हुई नसर आई ऐसे में राजपहिया ने इस बार भ्रामड चहरे पर दाव लगाया बसपा से अध्यक्ष रहे शिपकुमार तिवारी की पतनी उशा तिवारी को उन्होंने मैदान में उतारा आपको जानकारी दे दें कि जन सत्ता, पार्टी, हीरा गंज और डेरवा सीट से अपने प्रत्याशियों को चुनाव लड़वाते हुए नसर आई है पार्टी ऐसे में राजपहिया ने अपनी तैयारियों को लेकर भी खुलासा किया राजपहिया ने अपने इंट्रिव्यू में साफतोर पर अपनी बात रखी अभी तक की राजनितिक सफर में हमें काफी जादा अनुभवी साथी मिले जिसके चलते आने वाले निकाय चुनाव में डेरवा, हीरा गंज और कुंडा सीट से हमारे तीन प्रत्याशी मैदान मे उतारे गए। पास है और ऐसा इस दोरान है जब हमारा किसी पार्टी के साथ गटवंदन नहीं है। पार्टी को किस तरीके से आगे लेजाना है। पास होगा कि राजबहिया अपनी इन रण्नीतियों पर खरा उतरते हुए नसर आएंगे या फिन नहीं। निकाय चुनाव की नतीजों का फिलहाल इंतजार किया जारा है। इस रिपोर्ट में इतना ही बागी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहे हैं। इस रिपोर्ट में इतना ही बागी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते हैं।